Starting with a new topic carboxylic acid. तो आखिरकार कार्बोक्सिलिक एसिड समझने से पहले कुछ इसके बेसिक समझ लेते हैं कि कार्बोक्सिलिक एसिड आखिरकार होता क्या है। कार्बोक्सिलिक एसिड ये भी एक कार्बोनाइल ग्रुप ही है, कार्बोनाइल ग्रुप ही है, ठीक है। फर्दर जैसे कि एल्डिहाइड हो गया, कीटोन हो गया, उनके टाइप का ही एक फॉर्मेट होता है। बट इसमें एक चेंजेस आ जाता है that aldehyde ketone से इसमें hydroxy H Y D R O X Y hydroxy group attach होता है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल सिंपल से बात करता हूं कि ये मेरा हो जाएगा क्या, कार्बोनाइल ग्रुप, ठीक है, कार्बोक्साइल ग्रुप। अब इसके बाद हमारे पास इधर साइड सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोक्सी ग्रुप जुड़ जाने के कारण ओवरऑल ये प्रोडक्ट कौन सा बन जाता है, ये प्रोडक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है। तो सिंपल सी बात है, carboxylic acid different different type के हो सकते हैं, नंबर ऑफ कार्बन अटैचमेंट और डिफरेंट कंपाउंड्स की अटैचमेंट के कारण, बट ओवरऑल वो तो रहेंगे किस ग्रुप के अंदर ही, कार्बोनाइल ग्रुप के अंदर, ठीक है, कार्बोनाइल ग्रुप के अंदर ही रहेंगे। तो चलिए बात करते हैं, इसके स्टार्ट करते हैं। तो जनरल फॉर्मूला जो कार्बोक्सिलिक एसिड का होता है वो C N H two N O two होता है। सिंपल सा बोल रहा हूं, C N A C N H two N O two होता है। अब इसके हिसाब से आप जो भी कंपाउंड्स में रखोगे तो सबके लिए फिट हो जाएगा। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे पास नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, नंबर ऑफ कार्बन मान लेते हैं दो है, ठीक है। तो यहाँ पास से हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, N की जगह भी वही रखना है, तो ये कितना हो जाएगा फोर, और O की जगह ये। तो सिंपल सा अब इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं, क्या ये सेटिस्फाइड है, क्या ये सेटिस्फाइड करता है अपने को, तो देखते हैं। तो जस्ट दो कार्बन, चार हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और एक यहाँ पास हाइड्रोजन बाद में बचा देते हैं, दो ऑक्सीजन और एक hydrogen. Yes, it is satisfying. मतलब जो जनरल फॉर्मूला हो जाएगा वो इसी कंपाउंड के हिसाब से C N C N H two N O two होगा। वीडियो क्लियर है? Yes of course. चलिए भैया आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, हो गया स्क्रीनशॉट। अब जो भी यहां पर एक बात ध्यान रखना कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ने से पहले कि दैट जो अदर हायर कंपाउंड्स होते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड्स के, उनको ज़्यादातर फैटी एसिड के अंदर हम गिनते हैं। मतलब एक और नाम होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का, जिसे फैटी एसिड भी बोला जाता है। तो फैटी एसिड अपने कोर्स में तो नहीं है, बट हायर लेवल में जब जाओगे तो हायर कंपाउंड जो कार्बोक्सिलिक एसिड के रहते हैं उसे फैटी एसिड बोला जाता है। तो आगे बढ़ते हैं। अब ये होता है जनरल ओवरव्यू, बट इससे हिसाब से यहाँ हम स्टार्ट करते हैं इसका सेकंड टॉपिक, इसी में ही जो हमारा है I U P A C name and common naming, क्योंकि नॉर्मल दो ही चीज होती हैं जो कि अभी रिएक्शन से पहले हमें मेनली इंपॉर्टेंट है अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और अपने नॉलेज के लिए भी। तो समझते हैं कि I U P A C, I U P A C naming और दूसरा common naming. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक नॉर्मल सा कंपाउंड लिखता हूं, फिर सफिक्स और प्रीफिक्स भी बता दूंगा। ठीक, जैसे कि मेरे पास एक कंपाउंड है ये इस तरह का, ठीक है, एक ही कार्बन का ले लेते हैं, सिंपल से एक कार्बन, एक हाइड्रोजन, यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ पास OH, एक सिंपल सा कंपाउंड। ये है एक सबसे सिंपलेस्ट कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक, अब इसका आईयूपीएसी नेम क्या हो जाएगा? हाँ, आईयूपीएसी नेम समझने से पहले सफिक्स और प्रीफिक्स का ध्यान रख लो। प्रीफिक्स कब लगेगा? जब इससे higher reactive functional group attach होगा तब प्रीफिक्स हम लगाएंगे। बट अगर इससे लोअर लोअर जो भी लोअर बोलोगे कि रिएक्टिव ग्रुप अटैच है या फिर फंक्शनल ग्रुप अटैच है, तब हम इसका सफिक्स यूज करेंगे। जैसे प्रीफिक्स क्या हो जाएगा इसका? कार्बोक्सी हो जाएगा, C A R B O X Y, carboxy. ठीक है, कार्बोक्सी क्या होता है? P R I double F I X, prefix होता है। और सफिक्स क्या होता है? सफिक्स इसका होता है ओइक, ओइक एसिड। ठीक है, ओइक बस लिख के मत छोड़ देना, एसिड लिखना जरूरी है क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। कंप्लीट। अब यहां पर से ऐड करते हैं जो चीजें अपने को आगे फर्दर पढ़नी है। तो सबसे पहले इसका common naming देखें, इसके बाद हम देखते हैं इसका आईयूपीएसी naming. तो जल्दी से वो लिख दो, उसके बाद उसको मैं रब करूंगा। ठीक है, हो गई। चलो, तो यहां पास हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले common naming, common name और इसके बाद I U P A C naming. Common naming क्या हो जाएगा? common naming को ध्यान रखो या फिर समझ लो, इसके अलावा इसका कोई तरीका नहीं है। ठीक है, common naming इसका, common naming इसको बोलते हैं formic acid, F O R M I C, formic acid. कई बार कन्वर्जन में बोल देता है कि प्रिपेयर फॉर्मिक एसिड और प्रिपेयर थ्रू फॉर्मिक एसिड, तो वहां प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, इसके बाद आईयूपीएसी नेम में तो आखिरी में हमारा सी के कोई भी अदर फंक्शनल ग्रुप नहीं अटैच है, तो इसीलिए कौन सा ग्रुप हो जाएगा? जनरली यहाँ पास ओइक ही लगेगा फंक्शनल। ठीक है, फिर सफिक्स की जगह तो ये वन कार्बन है तो क्या हो जाएगा? Methanoic acid, M E T H A N O I C. ठीक है, यहाँ पर से जो ई रहता है वो रिप्लेस हो जाता है, उसकी जगह आई ओ सी आ जाता है और उसके साथ साथ एडिशनल में एसिड भी। ठीक है ना, एसिड लिखना मत भूलना। वीडियो क्लियर है?
समझ आया? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है यहाँ पास आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से एक और कंपाउंड लेते हैं जिसमें नंबर ऑफ कार्बन सब इंक्रीज करते जाएंगे, उसके हिसाब से जो चेंजेस आएगा common naming और आईयूपीएसी नेमिंग में उसको समझते हैं। तो सबसे पहले एक नॉर्मल कार्बन के लिए हो गया, अब इसके बाद हम रखते हैं दूसरे कार्बन के लिए, मतलब एक C H three C double bond O O H, ठीक, एक कार्बन बढ़ा दिया, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोला जाता है एसिटिक एसिड, ठीक है, A C E T I C acetic acid बोला जाता है, ठीक। और इसका नाम क्या हो जाएगा, I U P A C name one two, मतलब meth eth ethanoic acid, E T H A N O I C acid, ethanoic acid, ठीक। नेक्स्ट बढ़ते हैं, एक और कार्बन बढ़ाते हैं हम, C H three C H two C double bond O H, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा इसका मैथ एथ प्रॉप, तो propanoic acid, P R O P O N I C propanoic A C I D acid. अब इसका जो common naming होता है ना वो प्रोपेनोइक एसिड से कुछ मिलता जुलता है, ठीक है, जिसे क्या बोला जाता है, propoic acid, P R P R O P I N N O I C propanoic acid, ठीक है, याद रहेगा। चलो क्लियर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से अगर मैं एक और कार्बन बढ़ा देता हूं, सिंपल सा C H three C H two, ठीक है, और C H two C double bond O O H. अब इसके बाद हमारे पास कितने कार्बन हो गए, टोटल चार कार्बन। तो अब इसमें नेमिंग चेंज हो रहा है। देखो मैं आपको ये नहीं सिखा रहा हूं कि आईयूपीएसी नेम कैसे लिखते हैं, क्योंकि आईयूपीएसी नेम आप इससे पहले प्रीवियस ईयर में सीख के आ चुके होंगे, ठीक है। बट common naming में लोगों को प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ऐसे देखो एक कार्बन के चेंज होने से ओवरऑल पूरा नेमिंग ही चेंज हो गया। इसका क्या हो गया, फॉर्मिक एसिड, इसके बाद नेक्स्ट आया एसिटिक एसिड। तो यहां आपको ध्यान रखना है common naming. IUPAC naming तो हर कोई बना लेगा और आसान भी होता है आईयूपीएसी नेमिंग। common naming की कई बार एग्जाम में बोल देता है कॉमन नेम लिखो तो वहां दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्या हो जाएगा, meth eth prop but butanoic acid, B U T A N O I C butanoic acid. अब इसका जो भी अपने पास common naming हो जाएगा वो उसमें चेंजेस आएगा। इसको जैसा है ना सेम टू सेम इधर साइड भी आएगा, बट थोड़ा सा चेंजेस करके इसे बोला जाता है B U T I butyric acid, B U T I N O I C butanoic acid, ठीक है, स्पेलिंग I think so. चलो ठीक है, चेक कर लेते हैं, क्लियर है, इसको लिख लो एक बार, B U T Y R I C, B U T Y R R I C, ठीक है, ये होगा नेमिंग। चलो तो इसको लिख लो। इसके बाद अब इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करते हैं। क्या चेंजेस करते हैं, डस्टर कहाँ गया, यहीं पास से हम इसके अगर इसमें से थोड़ा बहुत चेंजेस करते हैं तो कार्बन का डिस्प्लेसमेंट करते हैं एक दूसरी जगह पे। जैसे कि यहाँ पास सी एच थ्री रख दिया, इसका डबल टू बना देते हैं, ठीक है, ये क्या हो जाएगा C H two C double bond O O H, ठीक है। यहाँ पास एक ठोक मैंने क्या बनाया है दैट यहाँ पास एक मिथाइल वाला बना दिया, मिथाइल एक अलग एक कार्बन के साथ दो ग्रुप अटैच कर दिया है कार्बन के। तो सिंपल सा अगर इसका आप नेमिंग करोगे तो अगर इसको मैं थोड़ा सिंपल करता हूं आपके लिए दैट ये कुछ इस तरह से कंपाउंड बनेगा। अब इसके तरह से वन वन टू थ्री, तीन कार्बन का कंपाउंड है तो क्या हो जाएगा मैथ एथ, ठीक है। दो नंबर पे क्या लिखा है, जो, जोड़ा हुआ मिथाइल, तो क्या हो जाएगा two methyl M E T H Y L two methyl meth eth prop propanoic acid, P R O P O N I C propanoic acid. और इस तरह से अगर कोई अटैचमेंट अपने को देखने को मिलता था तो इसको हम क्या बोलते थे कॉमन नेम में, आइसो, आइसो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा common naming में इसका आइसो, ठीक है, ब्यूटे ब्यूटायरिक एसिड। अब जैसे common naming का इस्तेमाल करते तो हम वही चीजें इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, B U T Y R I R I O R I C, butyric A C I D acid, ठीक है। इसको सी है, कई लोग को मेरे को ओ टाइप के दिख रहा था, चलो ब्यूटायरिक एसिड, आइसोब्यूटायरिक एसिड बोलते हैं। अब पढ़ते हैं कुछ हम एरोमेटिक कंपाउंड्स में, तो थोड़ा सा चेंजेस आए और मजेदार भी आए, तो इसी में चलो क्लियर। तो एक नॉर्मल सा कंपाउंड लेता हूं मैं, जैसे कि यहां पर सबसे सिंपलेस्ट बेंजीन लेते हैं। सबसे सिंपलेस्ट बेंजीन एक ही कार्बन का होगा और इस तरह से ही एक कार्बोक्सिलिक एसिड मैं जोड़ दूंगा। अब इसका क्या हो जाएगा common naming. Common naming जो आपको दिख रहा है ना सिंपल से क्या दिख रहा है बेंच, और उसके साथ साथ क्या दिख रहा है ओइक, ठीक है, तो बेंजोइक, ठीक है। नेमिंग, common naming और आईपीएससी नेमिंग एकदम इसका सेम टू सेम होता है, आप दोनों के लिए सेम यूज कर सकते हो। बट आईपीएससी नेमिंग में दो चीजें आती है, एक तो आप यही लिख सकते हो, जैसे कि मैं इसका क्या लिखता हूँ B E N Z O I C benzoic acid. आप इधर साइड भी क्या यूज कर सकते हो B E N Z O I C benzoic acid, एक तो ये यूज कर सकते हो, या तो आप चाहो तो एक तरीका और है दैट जो इसके लिए यूज किया जाता है, आप इसके लिए बें, बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। क्या इस्तेमाल कर सकते हो, बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक। तो मैं इसकी जगह क्या लिख देता हूं benzene, B E N Z E यानी benzene C A R B O X Y carboxylic acid, सिर्फ और सिर्फ यहाँ क्या बेंजीन जुड़ा है, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप जुड़ा है, तो carboxylic acid, benzene carboxylic acid, नाम सिंपल सा आसान। अब इसे तो थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेशन, अगर इसको आप दो कार्बन का अगर बनाओगे तो क्या चेंजेस आ जाएगा, और इसके बाद इसको ऑर्थोमेटा पैरा वाला तो केस मालूम ही होगा, वो तो आसान है, ठीक है। चलो तो अगर मैं मान लो इसी में अगर कोई बोल दिया कि ठीक है ऑर्थोमेटा पैरा वाला भी कंपाउंड समझा दो मेरे को, तो चलो समझ लो। अगर मान लो यहाँ पास मेरे पास क्या जुड़ा हुआ है, यहीं पास कहीं पास दूसरे नंबर पे मान लेते हैं O H group जुड़ा हुआ है। अब O H less reactive group है कि मोर रिएक्टिव ग्रुप है कार्बोक्सिलिक एसिड से, फंक्शनल ग्रुप के अगर फंक्शनल पीरियड के हिसाब से फंक्शनल ग्रुप में देखा जाए तो कार्बोक्सिलिक एसिड ऊपर आता है या अल्कोहल ऊपर आता है या फिनॉल ऊपर आता है, तो ऊपर देखेंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड ज्यादा ऊपर आता है, फिर एल्डिहाइड और कीटोन आता, कीटोन और फिर एल्डिहाइड आता है, फिर इसके बाद लेसर पे अल्कोहल, फिनॉल और ईथर, ये सारे कंपाउंड्स आते हैं। तो यहाँ ओवरऑल किसकी बात ले लूंगा मैं, मेन फंक्शनल ग्रुप मेरा ये बन जाएगा, और इसके बाद ओवरऑल सेकंड फंक्शनल ग्रुप जो अपने पास अटैच है प्रीफिक्स के रूप में ये। तो अल्कोहल का क्या प्रीफिक्स आता है, अल्कोहल का प्रीफिक्स आता है हाइड्रोक्सी, ठीक है। तो हम क्या यूज करेंगे, टू पे लगा है वन टू, तो two hydroxy, two H Y D R O X Y, two hydroxy. इसके बाद क्या लिखूंगा, बेंजोइक एसिड भी आप लिख सकते हो या बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड भी लिख सकते हो, तो आपकी जो मर्जी। तो मैं सिंपल बेंजोइक एसिड लिख देता हूं, बेंजोइक एसिड, आप उसकी जगह चाहो तो बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ पास आपका ortho hydroxy H Y D R O X Y hydroxy benzoic acid, B E N Z O I C benzoic acid, ठीक है। सिर्फ इसमें ऑर्थो पैरामेटा लगता है और उसमें क्या लगता है, उसमें अपने पास हाइड्रो वो क्या बोलते हैं, नंबरिंग से लिखते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर लिखते हैं, सिंपल से यही सिर्फ अंतर है। एक इसका स्क्रीनशॉट ले लो, कंप्लीट है। चलो वीडियो क्वालिटी सही है। एक चीज और यहाँ पास, अगर मैं एक चीज और कंफ्यूजन होगा आप लोग को, अगर मैं इसको इस तरह का कोई एक कंपाउंड बना देता हूँ, सिंपल सा कुछ नहीं है, एक दो कितना हो जाएगा, दो तीन, इसको दो कार्बन अटैच रहेगा। चलो इस तरह का कंपाउंड बना देते हैं। अब मेन फंक्शनल ग्रुप हमारा यहाँ पास अटैच है और दैट पर ये बेंजीन के साथ अटैच है, तो यहाँ पास चेंजेस होगी जो हम यूज करते हैं नॉर्मल कंपाउंड्स के लिए उसी तरह से यूज करेंगे। तो बेंजीन के लिए प्रीफिक्स क्या इस्तेमाल किया जाता है, फिनाइल इस्तेमाल किया जाता है। तो हम यहाँ क्या यूज करेंगे, phenyl, P H E N Y L, phenyl, ठीक है। कितने कार्बन पे अटैच है, वन कार्बन, दो कार्बन, तो two phenyl, two phenyl meth eth, ठीक हो, क्या हो जाएगा, ethanoic acid, E T H A N O I C, ethanoic A C I D acid. हाँ क्लियर है? क्या हो जाएगा, टू फिनाइल इथेनॉइक एसिड। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, चाहे तो लिख लो। और common naming में बस इसी टाइप का हो जाएगा, जिसे फिनाइल एसिटिक एसिड लिख सकते हो, ठीक है। नॉर्मल जैसे हमने यूज किया था दूसरे कंपाउंड्स के लिए, उसी तरह से हम इसके लिए भी यूज करेंगे। जैसे कि हम दो के लिए क्या लिखते थे, वैसे जैसे इसके लिए लिखते हो प्रीफिक्स, इसके लिए भी यही लिखेंगे, P H E N Y L phenyl, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, phenyl acetic acid, A C E T I C acetic acid. कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। ये दोनों का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, हर चीज में एक चीज कुछ लिखना या ना लिखना, एसिड जरूर लिखना, क्योंकि यहाँ एसिड इसका क्या है, मूल नेम है। मतलब अगर सफिक्स लिख रहे हो तो एसिड लिखना जरूरी है, वो लिखोगे नहीं तो काट देगा सामने वाला मार्क और गलत कर देगा। तो ये हो जाएगा ओवरऑल आपका पूरा का पूरा I U P A C name. अब एक स्पेशल कंपाउंड भी मैं आपको बताता हूँ जो इसमें इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी और मेरे लिए भी, ठीक। चलो इसका एक स्क्रीनशॉट हो गया हो तो इसका उसका बताएं। चलो अब एक आपको मैं बताता हूं इस तरह का कंपाउंड, अगर सी ओ ओ एच और इधर सी ओ ओ एच, ये कंपाउंड, इसका ट्राई करोगे कि मैं बता दूं? चलो ट्राई करो एक बार। हमारे पास दो कार्बोक्सिलिक एसिड एक दूसरे के साथ अटैच है, तो इसे बहुत ज्यादा फेमस नेम से जाना जाता है। इस साल तो कोई लैब गया नहीं होगा वैसे, बट अगर आप लैब जाते तो इसका जरूर इस्तेमाल करते और टीचर कहीं ना कहीं इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको बोलता है। मैं भी बहुत बार इस्तेमाल किया था ऑक्सैलिक एसिड, इसे कॉमन नेम इसका है oxalic acid, O X Y L I C, oxalic acid के नाम से जाना जाता है। और मेनली इसका जो I U P A C name हो जाएगा वो सिंपल सा है। कैसे हम लिखते हैं, दो कार्बन है तो meth eth E T H A N ethane, ठीक है। इसके बाद क्या है, E T H A N E ethane, और दो दो ठोक ओइक है तो di O I C oic acid. समझ आए, मजेदार है, इथेन डाई ओइक एसिड। इसका थोड़ा सा नेमिंग है, चेंज है I U P A C naming format, but overall सारा का सारा चेंज है सर, मतलब सही है। अगर यहाँ पास डाई नहीं होता तो हम क्या लिखते हैं, इथेनोइक एसिड लिखते हैं, बट यहाँ डाई है, दो है, तो ये वैसे भी वन पोजीशन पे हम क्या यहाँ लिखते हैं। अगर इसका आप पूरी तरह से अच्छी तरह से नेमिंग लिखोगे, ठीक है, इथेन तो क्या लिखोगे, इथेन वन, ठीक है, ई को हटा दो, इथेन वन डाई one one dioic acid लिखोगे, ठीक है। इथेन वन वन नहीं, इथेन वन डाइओइक एसिड लिखोगे, ये सही है। क्लियर है? तो ओवरऑल अगर आप चाहो तो वन को रिप्लेस कर देते हैं हम, ज्यादातर तो हम इस वाले कंपाउंड को भी लिख सकते हैं, तो दोनों में से कोई भी नेमिंग चूज करो, आपकी मर्जी। आईपीएससी नेमिंग समझ आया। अब इसी में स्टार्ट करते हैं आज का हमारा आखिरी टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है इसी में से, दैट अगर हम क्या करना चाहें, इसका स्ट्रक्चर समझना चाहें कार्बोक्सिलिक, क्योंकि कार्बोक्सिलिक का स्ट्रक्चर जो हमारे पास होता है वो एक एक टाइप का क्या बोला जाता है, एक सूटेबल स्ट्रक्चर बोला जाता है, एज एक एसिडिक स्ट्रक्चर है। उसका एंगुलर मोमेंट, मतलब उसका क्या आएगा एंगल, कितने एंगल बनते हैं दो ओ के बीच में, तो सारी चीजें बात करते हैं। जैसे कि एक और उसमें रेजोनेंस कैसे होता है, तो ये चीजें भी समझना जरूरी है, क्योंकि कई बार पूछ देता है कि रेजोनेंस एक्सप्लेन करो और रेजोनेंस का क्या फायदा होता है कार्बोक्सिलिक एसिड में और उसका क्या घाटा है कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए, तो सारी चीजें हम पढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ा सा कलरवा चेंज करता हूं। जैसे कि मेरे पास एक नॉर्मल सा कार्बोक्सिलिक एसिड है, ठीक है, ये एक कार्बोक्सिलिक एसिड मेरे पास इस तरह का है, ठीक। अब यहाँ पर जो कार्बोक्सिलिक एसिड होता है तो मेनली ऑक्सीजन के पास कितने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, तीन लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, ठीक। तो यहाँ एक लोन पेयर और एक लोन पेयर तो पूरी तरह से यूटिलाइज हो गया है, बट एक लोन पेयर एक लोन पेयर यहाँ से, सॉरी ये क्या हो गया, एक बॉन्ड और एक बॉन्ड यहाँ बन गया, तो एक लोन पेयर तो स्टेबलाइज हो गया, बट दो लोन पेयर अभी भी खाली है। इसके पास ऐसा कुछ नहीं है, इसके पास जस्ट स्टेबल स्टेट में, क्योंकि डबल बॉन्ड इसने बनाया। अब क्या होता है, इसका रेजोनेंस जब स्ट्रक्चर क्रिएट होते हैं तो रेजोनेंस के वक्त ये एक बॉन्ड यहाँ चल देता है, ठीक। और हाँ, इसमें एक चीज और कई लोग को समझना होगा, एंगल, एंगल कितना बनता है। एंगल ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन के बीच में ये जो ओवरऑल एंगल रहता है ये एक सौ बीस डिग्री का बनता है। कितना बनता है, एक सौ बीस डिग्री, जो कि आप यूज कर सकते हो। चलो, तो यहाँ पास से एक कार्बन, यहाँ डबल बॉन्ड का हो गया सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड का हो गया सिंगल बॉन्ड, और इसके ऊपर क्या चढ़ जाएगा, ये ओवरऑल इधर साइड ये ऊपर गया तो इसके ऊपर क्या चढ़ गया न, न, ये जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है तो क्या चढ़ता है, नेगेटिव, तो ऊपर वाले के ऊपर नेगेटिव चार्ज चढ़ गया और नीचे वाले के ऊपर पॉजिटिव चार्ज चढ़ गया। और यहाँ पास ऑक्सीजन, एक रेजोनेंस और एक हाइड्रोजन और एक लोन पेयर, यहाँ एक लोन पेयर यहाँ। अब जो यहाँ पास का लोन पेयर है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये lone pair of electron further यहाँ मूव कर जाता है। समझ आई बात? ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव कर जाता है और जो कि फिर फर्दर नेक्स्ट रेजोनेंस स्ट्रक्चर किस तरह का बनता है, नेक्स्ट रेजोनेंस स्ट्रक्चर अपने पास ओ एच और यहाँ डबल बॉन्ड बन जाता है। क्लियर है?
O double bond और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। तो अब पॉजिटिव चार्ज ओवरऑल अब तो स्टेबलाइज हो चुका है, फिर भी अब इसके ऊपर क्या चढ़ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ आया यहाँ आया तो इसके ऊपर क्या चढ़ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज कहीं ना कहीं तो बना ही रहेगा। तो ये आ जाएगा इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर। अब फर्दर ये वाला इधर चल देगा, सॉरी ये वाला इधर आ जाएगा और ये वाला फिर इधर चल देगा, फिर पुराना स्टेप आप हमारे पास मिल जाएगा। तो ये आता है इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर और ये किस तरह से घूमता है, ओवरऑल इसी तरह से घूमता है। चलो ठीक है, क्लियर हुआ। तो इस वीडियो के लिए फिलहाल इतना ही और मिलते हैं इसके बाद नए वीडियो पे जहां हम इससे स्टार्ट करेंगे इससे कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे ओवरऑल अपना कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शंस यानी प्रिपरेशन मेथड, फिर केमिकल प्रॉपर्टी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत।